हेलो दोस्तों, दिल की गहराई से आप लोग का बहुत बहुत स्वागत है, क्योंकि आप अपना कीमती वक्त निकाल कर आते हो वीडियो देखने के लिए। इस चैनल का नाम मैंने रखा है इंट्रिंसिक वैल्यू। इंट्रिंसिक वैल्यू का मतलब होता है रियल वैल्यू। जब भी आप किसी स्टॉक को रियल वैल्यू पर खरीदते हो तो आपको बहुत कम नुकसान होगा, क्योंकि आपने रियल वैल्यू पर खरीदा, और जब प्रॉफिट होगा तो बहुत बड़ा प्रॉफिट देखने को मिलेगा आपको। मैं कोशिश करता हूं कि इस चैनल में मैं आपको एक दिन पहले ही बता दूं कि कौन सा शेयर का प्राइस बढ़ने वाला है और कौन सा शेयर का प्राइस घटने वाला है, ताकि आप पहले खरीद लो और बाद में बेच दो। लो में आप खरीदो और हाई में बेचो, तब आपको बड़ा प्रॉफिट देखने को मिलेगा। अब एक कंपनी की बात करते हैं जिसका शेयर का प्राइस आपको दिख रहा होगा सिक्स फिफ्टी थ्री रुपीज़। पिछले पाँच दिनों से देखो तो ज़्यादा नहीं, मतलब कुछ भी नहीं गिरा है, लेकिन एक महीने से ट्वेल्व परसेंट गिर चुका है। पिछले छः महीने से देखो up and down up and down करते करते ट्वेंटी फोर परसेंट गिर चुका है। और भाई पिछले एक साल की बात कर लेते हैं तो एक साल से ये स्टॉक एक्चुअल में गिरना नहीं चाहता, लेकिन मजबूरी में गिर रहा है। ध्यान से देखो, एक्चुअल में ये स्टॉक गिरना नहीं चाहता लेकिन मजबूरी में गिर रहा है, क्योंकि बाजार ने बहुत ज़्यादा मतलब, आ, मतलब प्रेशर कर रखा है। बार बार मतलब बाजार जो है फोर्स कर रहा है, गिरो गिरो, तब जाके ये स्टॉक गिर रहा है। हालांकि पिछले अगर देखोगे तो छः महीने से सात महीने से ये स्टॉक बिल्कुल कंसोलिडेट में है, गिरना तो बिल्कुल नहीं चाहता। यहाँ से बहुत तेज स्टॉक भागने के लिए तैयार भी है, जिस कदर यहाँ पर कंसोलिडेट किया था स्टॉक भागने के लिए तैयार था। लंबे समय की बात करते हैं तो देखो एक लंबा कंसोलिडेशन था, उसके बाद भयंकर तेजी थी, फिर लंबा कंसोलिडेशन आपको देखने को मिला। कौन सी कंपनी है? कंपनी का नाम है IRCTC। और लोग सोच रहे हैं कि भाई ये, ये स्टॉक तो बहुत ज़्यादा गिर चुका है। गिर चुका है का मतलब कि twelve hundred ninety, twelve hundred seventy nine rupees का स्टॉक, मतलब तेरह सौ रुपये का शेयर आप समझ लो कि आपको मिला केवल सिक्स हंड्रेड फिफ्टी थ्री रुपीज़ में। और लोग सोच रहे हैं भाई इतना भयंकर तो गिरावट हो चुका है, क्या ये स्टॉक में निवेश करना सही रहेगा? तो मैं आपको बता दूं कि भाई ये तेरह सौ रुपये से स्टॉक गिरा हुआ, मतलब तेरह सौ रुपये में कुछ पैसे कम ही थे, कुछ रुपये कम थे, और अभी ये स्टॉक मिला आपको सिक्स हंड्रेड फिफ्टी थ्री रुपीज़ में। अगर इस वक्त आपने नहीं खरीदा ना तो मैं आपको बोल रहा हूँ, आप नहीं, आपका आत्मा पछताएगा कि भाई मैंने ये स्टॉक नहीं खरीदा। मतलब सबकी बात अलग है, लेकिन ये भी मैंने नहीं खरीदा, मतलब क्या हो गया था उस वक्त मुझे, मतलब दिमाग से निकल गया था, मतलब मेरे दिमाग से ये स्टॉक बिल्कुल निकल गया था। आप ऐसा फील करोगे। वो क्या है ना, कोई भी चीज़ अगर सही प्राइस पे मिल जाए ना तो लोग उसको भाव देना स्टार्ट करते थे, और वही स्टॉक अगर चार पाँच गुना ऊपर मिल जाए तो लोग बोलते हैं यार आज खरीद लूँ, कल खरीद लूँ, परसों खरीद लूँ। यही प्रॉब्लम है जिसकी वजह से बहुत सारे लोगों को बहुत भयंकर नुकसान होता है। तो IRCTC आपको रियल प्राइस पे मिल रहा है सिक्स फिफ्टी थ्री रुपीज़ में, और यही स्टॉक का बॉटम है। इससे ज़्यादा स्टॉक बिल्कुल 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 नहीं गिरने वाला। मैं आपको बता दूं, सारी दुनिया आपको बता देगी कि स्टॉक गिर रहा है, स्टॉक भाग रहा है, लेकिन ये कोई नहीं बताएगा कि भाई बॉटम कहाँ बनाया, बॉटम कहाँ बनाया। और याद रखो, बॉटम के लिए मरोगे तो बॉटम आपको बहुत बड़ा प्रॉफिट निकाल के देगा। यहाँ खरीदो, यहाँ गिरेगा, यहाँ भागेगा, तो आप बॉटम में खरीदो। रेलवे में एक बार जाके देखो भाई, टिकट बुक अगर आप करना भी चाहते हो ना, अगर आठ घंटा का रास्ता है तो मैं आपको बता दूं कि आपको कम से कम तो दस दिन पहले टिकट बुक करना पड़ेगा। शादी माहौल का अगर मतलब मान, मान लीजिए कि अगर शादी का माहौल चल रहा है तो आपको हो सकता है कि एक महीने या दो महीने पहले भी टिकट करना पड़ सकता है, और कोई गारंटी नहीं कि कंफर्म होगा।
मतलब होगा ही होगा, लेकिन जितना पहले करोगे उतना ज़्यादा अच्छा रहेगा, है कि नहीं है? और 400 bande Bharat के लिए जो सरकार ने बोल रखा है जी जान लगा दिया, तो ये जो bande Bharat है ये भी तो पटरी पे दौड़ेगी ना, कौन दौड़ाएगा? IRCTC ही तो चलाएगा ना। और जब बुलेट ट्रेन अभी आने वाले हैं उससे किसको फायदा होगा भाई? IRCTC को ही तो फायदा होगा ना, मतलब चारों तरफ से, मतलब फ्यूचर भी बहुत ज़्यादा है इसका। और भाई ज़्यादा से ज़्यादा लोग रेलवे पे ही डिपेंड है, आप देख लो, मतलब भीड़ देख लो किस कदर आपको देखने को मिला, देख लो आप खुद ही देख लो यहाँ पर। ये वो रेलवे है जहाँ पर कस्टमर बुलाया नहीं जाता। आपने पीके मूवी देखा ना, पीके मूवी से आप कुछ नहीं कुछ सीखा, सीखो। मैं आपको बताना चाहता हूँ कि दो बिजनेस होते हैं, एक जहाँ कस्टमर को बुलाया जाता है बार बार, दूसरा जहाँ कस्टमर खुद पे खुद आ जाता है। आपको अपना काम करना बस। आईफोन, आईफोन बेचने के लिए लोगों को बुलाना नहीं पड़ता है, नहीं बुलाना पड़ता, लोग खुद आते हैं। लेकिन अगर दस हज़ार का मोबाइल बेचना है तो लोगों को बुलाना पड़ता है कि भाई आओ मैं आपको ये दूंगा वो दूंगा, ऐसा कर करके। तो आप देखो, इसलिए मैं बोल रहा हूँ रेलवे एक ऐसा बिजनेस है जो लंबे समय में आपको प्रॉफिट निकाल के देगा। लोगों ने 36% से ज़्यादा डिलीवरी उठाया है, जो बहुत ही अच्छा है, लोग खरीद रहे हैं ना कि बेच रहे हैं। यहाँ पर चीज़ बता देता हूँ, अगर पाँच परसेंट दस परसेंट स्टॉक अगर ऊपर नीचे फ्लक्चुएट होता है, पाँच परसेंट ऊपर दस परसेंट अगर गिरता है, तो इतने के लिए टेंशन मत लीजिएगा, इतना बाजार में चलता रहता है। फिफ्टी टू थाउजेंड करोड़ का मार्केट कैप है, जिसका एक लाख करोड़ का मार्केट कैप टच किया था। ये देखो फंडामेंटल जानकारी ले लो कंपनी के बारे में, फंडामेंटल थोड़ा बहुत देख लो। स्टॉक का आपको पी रेशियो आपको बताया जा रहा है, यहाँ पर देख सकते हैं, ये पी रेशियो आपको बताया जा रहा है। बुक वैल्यू देख सकते हो ट्वेंटी का है। कंपनी थोड़ी बहुत डिविडेंड भी देती है, हर बार कंपनी अच्छा खासा डिविडेंड देती है। देखो कंपनी का फेस वैल्यू अब दो रुपये पे आ चुका है, company stock split, stock split हो चुका है। कंपनी का return on capital employed, return on equity आप देख सकते हो। और जहां तक कि प्रमोटर्स की बात करते हैं तो भाई प्रमोटर्स के पास एक स्ट्रॉन्ग बहुत बड़ी हिस्सेदारी है जो कि सिक्सटी सेवन परसेंट से ज़्यादा है। एक भी शेयर प्लेज नहीं है और इससे ज़्यादा क्या चाहिए। कंपनी के पास केवल वन हंड्रेड एट करोड़ का डेट है, जो कि मैं आपको बोलूँगा कुछ खास नहीं है। और कंपनी बिल्कुल मोनोपोली है, ना आगे ना पीछे। और क्या उम्मीद कर सकते हैं ऐसी कंपनी से भाई। इस बार मार्च का रिजल्ट आना बाकी है, देखते हैं इस रिजल्ट में कंपनी क्या अच्छा कर, कर दिखाती है, क्योंकि दिसंबर के रिजल्ट में कंपनी ने दो सौ करोड़ का प्रॉफिट किया था और मतलब बहुत बहुत ही अच्छा रिजल्ट था, मतलब पिछले साल से या पिछले क्वार्टर से बहुत ही अच्छा कंपनी ने प्रॉफिट किया था। तो देखो आपको कैसा लगता है कंपनी, मेरे हिसाब से सही है। देखो पाँच दस परसेंट ऊपर नीचे होता रहता है, थोड़ा नीचे भी गिर सकता है, लेकिन उसके बाद काफ़ी ज़्यादा प्रॉफिट निकाल के देगा। और प्लीज़ चैनल को सब्सक्राइब कीजिए, मेरे हिसाब से कंपनी बहुत ही अच्छा है। एक बार खुद से भी रिसर्च कर ले, Stock Market है, और फिर देख एक बार अपने फाइनेंशियल एडवाइजर से कंसल्ट कर लेने से ज़्यादा अच्छा रहेगा आपको।